कि देखो बच्चो मैत के आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कुछ नए नए चीजे कुछ चीजे हम तुमें से खाएंगे और उसमें फर्मूला यूज भी सिखाएंगे तब तक के लिए जो हम पिछले क्लास में कुछ पूरे थियोरी फर्मूला को क्लियर करना तब तक करते रहाना है और आज सीखना है ट्रीनिमेट्री सीख जाओगे न मैथेमेटिक से स्ट्रॉंग हो जाएगा इसलिए मिहनत करते रहना पड़ेगा ध्यान दो बर्चो कोश्चन है कि 10x by 10y दिया हुआ है a by b और प्रूफ करना है साइन x प्लस y साइन x माइनस y a प्लस b दिवाइडेड बाई a माइनस b या प्रूफ करना है हमेर तो तुम बच्चो देख रहे होगे कि इसमें जो प्रूफ करना है मेरा उसमें उपर प्लस में है नीचे माइनस में है तो एक थियोरी होता है उस थियोरी के बारे पहले बताते है देखो a by b और इधर दिया है c by d तो एक मेथड होता है इसमें होता कि दो चीज़ डिवाइड में है तो उपर दोनों को प्लस कर दो और नीचे दोनों को माइनस कर दो तो कभी भी यहाँ देखो दो चीज़ डिवाइड में रहेगा तो उपर दोनों को जोड देना है नीचे दोनों घटा देना है जो कामिधर किये हो वही कामिधर करना है यहाँ पे देख रहे हो जो दिया हुआ है जो लाना है ए मैनस भी है तो यहाँ तो कवीशन देख ए हमको समझना है कि एक अ से प्राप्ध हो अप्लाइंग अप्लाइंग कॉम्पोनेंडो एंड डिवीडेंडो मेथड डिवीडेंडो मेथड अप्लाइंगे तो 10x प्लस 10y उपर दोनों जोड़ दो नीचे दोनों माइनस कर दो या उपर दोनों जोड़ दो A प्लस B A माइनस B इसे वच्चे तुम दोनों कर चुके होगे इसे साइड में लिख लेना है या अप्लाइंग हमेशा हाव होगा या चीद शिख ग्ये तुम कि कॉम्पोनेंडो डिवीडेंडो दो चीद डिवाईड में है तो उपर दोनों को प एक्स माइनस साइन वाई बाई कोस वाई ए पलस बी ए माइनस बी अब यहां आगे बढाएंगे तो कॉस एक्स कोस वाई एलसी अम लियें तो साइन एक्स कोस वाई पलस कॉस एक साइन वाई नीचे भी कॉस एक्स कॉस वाई एलसी अम ली है यह दोने एलसी अम ली है यह इधर बाव मल्टिप्लाई हो जाएगा और यह इधर मल्टिप्लाई हो जाएगा तो साइन एक्स कॉस वाई माईनस कॉस एक साइन वाई और इधार को जो था वह है a plus b a minus b यहां दोनों बच्चों cancel हो गया अब यहां देखो फर्मूला बार-बार क्रिक्नोमेट्री के बारे बात करते हैं तो बात करते हैं फर्मूला का sin a cos b plus cos a sin b तो फर्मूला यहां को हो जाया बच्चों sin a plus b divided by sin a minus b आ गया मेरा a plus b और a minus b यह प्रूब्ड हो गया मेरा देखो एक बार तुमनों को बताना है कि ट्रिक्नोमेट्री का रेंज बहुत ज़्यादा होता है सिर्फ NCRT पढ़के छोड़ मत देना जैसे हम बहुत सारा चीज इस चैनल पर तुम देख रहे होगे कि NCRT का सोलूशन तो करा ही रहे है और उसके लाव बहुत सारे एक्स्ट्रा चीज भी हम तुमें बताया है जब प्रोपार्ट्री जो ट्रेंगिल पर तीम क्लास दी है या आज का क्लास एक्स्ट्रा क्लास गया तो एक ऐसा चैनल जो तुमें NCRT के सोलूशन के साथ साथ आगे के चीजों को भी सिखाएगा अब इस कोश्ट्रा को भागो खुद से अटेम्ट लोगे सिखने के बार और फिर इसे चैनल इसको देख लोगे वीडियो जो किने के बार अब आगे बढ़ते हैं अले कोश्ट्रा की ओर कोश्ट्रा है मेरा साइन अलफा पलस वीटा थी बाइफ दिया है समझना है और कोश अलफा माइनस वीटा थाइफ बाइफ थाटिन दिया है क्या दिया हुआ है अब फाइंड करना है टैन टू अलफा यह बोथ ही संदार कोश्ट्रा है बच्चों कि अगर यहां पर साइन है यहां पर हमको प्लाना जो हम टैन लाना है तो साइन से टैन यह बदलने का तरीका क्या होता है अगर यहां ठीटा है तो साइन थीटा होता है पी बटा एक मतलब लंब बटा कर अधार निकलेंगे तो चार जाएगे कैसे आएगा चार रूट ओबर फाइप स्कार मैनस तरी उसकार जाएगे तो यहां तैन अलफा प्लस बीटा अंगर लोगे है तो थांप अधार पी बटा भी तो तीन बटा चा मतलब sin theta का मान दिया है तो 10 theta का मान निकल लेंगे उसी परकार यहां दियान देंगे कि अगर यहां पे इसको alpha minus beta माने तो अधार बटा करन मतलब b बटा h तो b हो गया 5 और h हो गया 13 यहां सुल्ब करेंगे तो 13 square minus 5 square आगया 12 तो 10 alpha minus beta आगया 12 बटा 5 हमें 10 alpha plus beta और 10 alpha minus beta नहीं चाहिए हमें चाहिए 10 2 alpha अब सोचों कि इन दोनों दिये हुए चीजों से 10 2 alpha हम लाख ऐसे सकते हैं तो सोचोंगे सोचों कि 2 alpha, alpha और alpha beta हट गया है यहां इसको और इसको जोड रहा है तो alpha alpha 2 alpha और beta हट गया है इसके इसके मदद से ही 10 2 alpha लाना है ताकि मोन भैरू तो इसी इसी का है ना भैरू तो तो तुमको इसका मालूम है और इसका मालूम है और 10 2 alpha लाना है तो इसे करते हैं 10 alpha पलस बीटा और alpha माइनस बीटा देखो यह इसे a माने हो अब इसे b माने हो तो 10 a पलस बीटा फर्मूला होता है 10 a पलस 10 b divided by 1-10 a into 10 b इसका धालू बाव अब ला चुके हो तुम 3 by 4 पलस 12 by 5 1-3 by 4 और 12 by 5 चल्सियम लेके आगे शोल्व कर लेगा बच्चो तो ऐसा कोश्यन आएगा अब सुल करने मेरे बाव है क्या वी सेल्सियम लिए 15 पलस 48 नीचे वी सेल्सियम लिए 20-66 ठीक है इस तरह संदुगार बना लेंगे तो नॉर्मल सा सवाल है तो ऐसे सवाल भी आते हैं इसे एक स्क्रीन सोट लेके नोट कर लोगे अगर हमें टैन 2 अलफा चाहिए था तो साइन में भैलू दिया है इसको टैन ये बदल लिए कॉस में भैलू दिया कि इसे टैन ये बदल लिए सब याद होना चाहिए इसलिए बच्चों बहुत तेजी से एंसी आटी को पार नहीं करना है रुक रुक कर इसको मजबूती से पढ़ना है धीरे धीरे जब तुम्हारा इस्टेंडर बदलेगा और ट्रिग्नोमेट्री में और चीजे तुम जानने लगे हम तुम्हें दिखान दो अब आगे कुस्चन के भैलू निकालना है फाइंड करना है साइं एटीन डिगरी देखो हमें भैलू पता किसका किसका है तो 0 का 30 का 45 का 60 का 90 का यह पता भैलू है ठीक है और 15 दीन का निकालना था तो इसको घटा देना था 105 निकालना था तो इसको जोड़ देना था 55 निकालना था तो इसको कर देना था साड़े 22 निकालना था तो इसको आधा कर देना था मन दिये हुए भैलू क्योही दोगीना आधा करके हम बाकी भैलू भी निकालते हैं क्योंकि मेरे पास बहुत तरह के फरमुला है इसको ध्य समयना अठारा का डबल करोगे 36 नहीं मलगूं है अठारा का तीन टाइम 54 पूर टाइंस चार से गुना करो 72 पांच से गुना करो 90 90 का भेलू पता है यानि कि अगर हम थीटा के जगा 18 डिग्री लेगे तो पांच थीटा के जगा क्या हो जाएगा साइन लगा नुए तो नहीं पता है तुम्हें किसेこの नंहीं तो में पता नहीं तो में तो टू धीटा और समय साइन के ओंदू ना क्षे टीटा का अदू यद्ध यद्ध कम सब्सक्राइब ऑदार के 18 था मेरा टौन जूmand करें त्रिपल करें दो से गुना, तीन से गुना, चार से गुना, पात से गुना, तो पात से गुना करने पर मेरा जाना पहचाना भेल है, इसलिए हम लोग 5 θटा लेगे दिने, लिए तोनों तरफ साइन या कोस लगाएंगे, तोना साइन 5 θटा का फर्मूला पता है पहले से, और कोस 5 θटा का फर्मूला पहले से पता है, इसलिए 2 θटा पलस 3 θटा कर दिने है, अब यहाँ पे 3 θटा 90 डिगरी माइनस 2 θटा, दोनों तरफ कोस लेलो, कोस 90 डिगरी माइनस 2 θटा, कोस 3 θटा, साइन 2 θटा, कोस 90 डिगरी माइनस 2 θटा, साइन 2 θटा होता है, इसका फर्मूला द देखो 4 cos q theta 3 cos theta 2 sin theta cos theta 1 cos theta लेखे कटा लो 4 cos square theta minus 3 2 sin theta cos theta जो बच्चा सोचेगा कि कटना नहीं था आप बोले थे नहीं काटना चाहिए वह सोचेगा क्यों काट दी हो पर नहीं काट होगे साइड ले जाके common लोगे cos theta 0 आजाए तो 0 तो नहीं नहीं होगा sin atara का value तो जीरो का value 0 होता है या cos 0 का cos 90 का value 0 होता है इसलिए काट सकते हैं हमें cos square का value नहीं चाहिए हमें चाहिए साइन का value इसे change कर ले रहे हैं इधर आ गया 2 sin theta तो 4 minus 4 sin square theta minus 3 आया क्या बच्चों तो 2 sin theta तो 4 sin square theta plus 2 sin theta minus 1 बराबर 0 सब को इधर लेके चले जाए जया value हम पाली है अब यहां sin theta का value निकलना है तो अब तुम जानते होगे एक फर्मूला ध्यान दो a x square plus b x plus c बराबर 0 quadratic equation दिवधात सभी करने एक्स का value होता है minus b plus minus root over b square minus 4 c by 2 है पर्मूला पड़े होगे तेन क्लास में quadratic solve करने की है यहां a के जगा 4 b के जगा 2 c के जगा minus 1 है और x के जगा variable में sin theta है तो sin theta बराबर लिखेंगा minus b plus minus root over b square minus 4 a c by 2 a तो minus b plus minus b square minus 4 a c by 2 a minus 2 plus minus 4 and 16 root 20 हो गया 2 into 4 minus 2 plus minus 4 गुने 5 minus 2 plus minus 2 root 5 2 into 4 और निकाल लेंगे minus 1 plus minus root 5 by 4 यह में दाहने इसे बच्चों note करना पड़ेगा अभी तक के value को यह diagram इतना note करना पड़ेगा कि screenshot लो लिख लोगे एराद्या में समझा रहे हैं ठीक है screenshot यहां से लेज़ेना यह बता रहे हैं ठीक हटाते हैं इसे आप तो पहले सोचना होगा बहुत सारा चीज बहुत सारा बच्चा ऐसा होता है सुगाद में सोच नहीं पाता है क्योंकि माइंड लेबल तेन्थ वाला राता है तो वह बच्चा धीरे धीरे मेहनत करके सीखेगा धीरे धीरे पाप जान जाओगा बच्चों लेको साइन खीटा का भैदू हमारा यह आहां गया है यह साइल अठारा डिगरी का भैलो दो भैल वाल्म ऐ ए है माइनस वाइनस वन माइनस जेर्यदी कंशन जेर्ट ह mound अधीरिवरे वर्षछ कुाद्रेंट में है अग तुमसे कोई cos 88 डिगरी का मान पुचेगा तो राम से रूट ओवर 1 माइनस sin square 88 डिगरी कर देगा बन जाएगा अगर कोई तुमसे sin 2 theta बराद 2 sin theta cos theta निख दिया जाएगा sin 36 डिगरी का value पुचेगा तो 2 into sin 88 डिगरी cos 88 डिगरी कर देगा sin 36 डिगरी का value भी निख जाएगा और sin 36 पता चल गया तो cos 36 भी पता चल गया root over 1 minus sin square 36 डिगरी sin 54 डिगरी पुचेगा तो देगे sin 90 डिगरी minus 36 डिगरी cos 36 डिगरी का value ही sin 54 का भी value भी जाएगा sin 72 डिगरी पुचेगा तो तुम sin 90 डिगरी minus 18 डिगरी करोगे तो तो cos 88 डिगरी यहां से क्या सिखे तुम 18 डिगरी 36 डिगरी 54 डिगरी बहतार डिगरी इतना का value तुम जानेगा तो ध्यान कुर्वा इसको नोट कर लोगे इससे जूड़ी हुई जो भी बाते हम तुमें सिखाए हैं उसको सिखना है यहां जो काम किये हैं उसको भी बार बार तुम लोगो समझना है खुद से महिनत नहीं करोगे तब बड़े चीजों को नहीं सीख पाओगे सिर्फ NCRT के रेंज के पढ़ाई के बाद भारत जैसा देश में तुम नवक्री नहीं कर पाओगे बच्चो भारत जो होता है वो अब बिर्लियर्ट का देश होता है बहुत तेज तेज बच्चा ह इसमें और उन बच्चों से मुकाबला करने के लिए हमें जवर्जस्त पढ़ाए ही हमें आगे बढ़ा पाएगा बहुत सारे बच्चे जो तेज़वांद बच्यों होते हैं उनके मन में जो गलत भावना होता है वह यह होता है बच्चों कि वह सोचते कि हम लोग हम लोग पंजोर करना पढ़ेगा और अपने आपको कमजोर नहीं समझना पढ़ेगा बहुत मेनत से तुम्हें पढ़ना पड़ेगा एक अलग पुस्चन देखते हैं अब आगे धीरे धीरे कर कम तेज करेंगे तुम्हें लेकिन तुम्हारा सहयोग तो जरूरी है न बागू कि तुम पहरे NCRT बना लो सब फर्मूला जान जाओ जो बताते हैं नहीं समझ में आता है तो बार-बार रिपी लेकिन उसे तुम्हारा बेनेविट नहीं होने वाला है तुमको नौकरी करना है सफल परना है आगे बढ़ना है तो जो हम बाते बता रहें उसे सीखना पड़ेगा तुम्हें ध्यान दो साइन 10 डिगरी साइन 30 डिगरी साइन 50 डिगरी साइन 70 डिगरी पीज इक्वल टू 1 by 16 प्रूफ करना है विसको खोलते क्वलते यह प्रूफ करना है तो पहला बात है कि दो साइन का चीज प्रोड़क्ट में होता है तो मेरे पास एक फर्मूला है अब देखो फर्मूला का लिष्ट याद नहीं होगा तो नहीं बन पाएगा बच्चो 2 साइन A, साइन B का एक नो बाहर करो तो उसका भरू स्काइब हुआ सबस्क्राइब साइन कचाश क्षाशं साइन दुगरी को 11 कि दरा ईसको सबाइब में ही है, साइन इसको 1 by 2 लिख दो साइन 30 दिगरी, एक 2 यहाँ मल्टिप्लाइ करो, क्यों मल्टिप्लाइ किये है 2, अरे बाव फार्मूला में 2 होता है, तो 2 मल्टिप्लाइ करेंगे ना, साइन 70 दिगरी, एक 2 हो गया 1 by 4, यहाँ 2 साइन A, साइन B, 3. Pocs A minus B,Canstar Dgary, minus 10 दिगरी, minus cos 21 दिगरी, यहाँ पर आजा Sin 70 दिगरी, आया किया, 1 by 4, Cos यहाँ सेको मल्टिप्लाइ करो, Sin 70 दिगरी, Cos 60 दिगरी, minus Sin 70 दिगरी, Cos 70 दिगरी, यहाँ पर चुनी, अब यहाँ पर धहान दो, यहां पे फर्मूला जो एक साइन और स्काप्रोड़क्ट आगिया तो क्या फर्मूला है लिख रहे हैं तू साइन ए कोस बी का फर्मूला होता है साइन ए पलस बी कला साइन ए मैनस फिल्स लिखले चुर्ट हम लिखें इसे तो 1 by 4 into 2 कर दो 2 sin 70 degree cos 40 degree 2 क्यों क्योंकि 2 फर्मूला में चाहिए हो गया तो 2 पर multiply के दो नीचे भी करना पड़ा sin 70 degree इसमें भी 2 multiply हो गया और cos 60 degree का value 1 by 2 आता है अब यहां जो 1 by 8 2 sin a cos b sin a plus b 70 degree plus 44 degree plus sin a minus b 70 degree minus 44 degree और यहां sin 70 degree है क्लिए रहां बच्चों इधार लिखते हैं ज्यान दो 1 by 8 sin 110 degree sin 30 degree sin 70 degree 110 degree को हम लोग sin 180 degree minus 70 degree लिख देंगे sin 30 degree 1 by 2 हो गया माइनस sin 70 degree sin 180 minus 3 चीता होता है 110 को 180 minus 70 लिखेंगे तो 110 हो जाएगा ना फिर से वापस sin 70 degree ही आ गया वह इसे भी 110 से 70 लेसे लिए इसको कटना पड़ेगा दोगी इन का हमें नहीं पता है साइन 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 घिक अट जिक कड़ है 1 by 8 1 by 2 1 by 16 यही आरेचेसा के देगे चार गोई इस तरह प्रोड़क्ट दिया हुगा रहेगा ना बाबू यही मेठड होता है बने लेका कॉस में भी रहेगा इसी तरह का टू को से कॉस्ट भी का भी फर्मूला होता है इसी तरह से कुष्टन आगे बढ़ता है तो हम अलग-अलग कोश्टन लिष्ट दे देंगे बाज में अभी फिलान एक ही कोश्टन को प्रेक्टिस करके तुमको सीखते रहना पड़ेगा या तुम्हें पास कोई अडर भूक है तो उसके एक्जाम्पल्स को बनाना शुरू करो एंसी आटी का लावा जैसे आरेडी सर्मा का भूक पता है क्योंकि अभी देखो आज हम तुम लोग के ओंपोनेंटों डिविडेंडों का कॉंसेप्ट बता है फिर उसके बाद हम तुमको बता है कॉंपोनेंडों डिविडेंडों के बाद की साइन 18 डिगरी शतरी बहत्तर डिगरी चोबंड डिगरी सब्सक्रावा कैसे निकाल सकते है फिर हम तुम लोग को बता है कि जब फैनं होंगे तो हम कैसे बनाएंगे फिर हम च्राण Two Alpha का け अलफा- बीटा पता है अलफा माइनस बीटा पता है तो उस तरह के चीजों को में हम कैसे अपलाई करते हैं अपने आपको यह चीजे भी हम तुम्हें सिखाएं तो थोड़ा मेहनत करोगे तो धीरे-धीरे ही सही सब कुछ हम तुम लोग को सिखा देंगे थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन करो और उसके बाद जो डाउंट आता है एंसी आटी मों उसको इस पर श्टार लगा कि यह आप एक बार में नहीं बना था फिर को फिर से देखो नोट्स बनाना जरूरी है कि तुम बार-बार लीटेन फॉर्मेट में भी चीजों को पड़ो तो बच्चो ध्यान दो मार दि कि साइन थीटा पराबर दे दिया तैन थीटा थीटा निदावड़ा है तो तुम सूल्फ करने का मतलब होता है जाहां से उसाइन थीटा व्य कोस ठीटा लिख देंगे यहाँ साइन ठीटा कोस ठीटा इधर मल्टिप्लाई हो गया मैनास साइन ठीटा ब्राबर 0 हो गया है एक सब्सक्राइब उस्ता है जेन्रल सोलूसन में गए हो तूम सब्सक्राइब बच्चों जान गए हो मालगा तुमको दे दे इस तरह से पोश्चाम मला के दे दे यह A distance दे दिया और यह 2A distance दे दिया और यह 60 degree दे दिया और यह C दे दिया अगा C का भैलू निकालो ठेक तो को 60 degree अगर लगाओगे तो A square plus 2A का whole square minus C square 2A into 2A cost 60 degree 1 by 2 लिख कर solve करके आशसी तुम निकाल सकते हो A के टाद में तो ऐसे ऐसे नए ने तरह के सवाल अच्छे अच्छे सवाल तुम्हें बच्चों मिल सकते हैं तो पहले पूरा कॉपी को पूरा जो भी कॉपी पढ़ा है उसे complete करो मिलते हैं बच्चों अगले क्लास में नए कोस्चन को लेकर क्योंकि हम तुम लोगो टाइम देना चारे ट्रिवनोमेट्री को अभी तक के पढ़ाई को complete करने के लिए तो फिर कुछ नया कोस्चन को हम लोग लेकर रहेंगे और उन कोस्चनों में अलर्ट उक्स के कोस्चन ही होंगे और फिर उसके बाद हम लोग जनरल स्लूसन में इनीक्वालिटी पढ़ेंगे जिसा अभी तक तुम पढ़े हो साइं टीटा वन वाइट्यू अगर ऐसा देदें के साइं टीटा वन वाइट्यू से छोटा पे निकाली है ता ऐसा इनीक्वालिटी का कुछ्चन भी हम तुम लोगो पढ़ाएंगे तब के लिए खुब मेहांद करते रहों बच्चो